गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी को आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल हम लोगों ने nifty के बारे में जो भी एनालिसिस किया आज एकदम वो 100% यहाँ पे मैच कर गया। दोस्तों, आपको याद होगा ऊपर वाला ये वाला जो सप्लाई जोन है ये हम लोगों ने कल आइडेंटिफाई किया था और नीचे एक डिमांड जोन आइडेंटिफाई किया था और मैंने बोला था पूरा दिन इस रेंज के अंदर nifty को घूमना चाहिए। और फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख रहे हो सुबह ये इसने ऊपर में सप्लाई जोन को टच किया और उसके बाद डाउन आके शाम होते होते ये नीचे डिमांड जोन में आके ख़त्म हुआ है। और दोस्तों, इसके साथ साथ आप देख सकते हो एक ही दिन में दोनों जोन को nifty यहाँ पे टच किया है। तो दोस्तों, ये जो आज एक प्राइस एक्शन हुआ है यहाँ पे, ये हमको बताता है कि कल एक्सपायरी डे में शायद nifty में एक बहुत अच्छा मूवमेंट हम लोगों को दिखाई दे सकता है। हम लोग इसके बारे में पूरा का पूरा चर्चा करेंगे, nifty का मेजर और माइनर ट्रेंड एनालिसिस करेंगे, bank nifty का भी एनालिसिस करेंगे और उसके साथ बाइंग सेलिंग स्टॉक का भी यहाँ पे एनालिसिस करेंगे। और दोस्तों, ये एक बहुत स्पेशल वीडियो होने वाला है क्योंकि कल एक्सपायरी डे है और हम लोग उसी बेसिस पे आज एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कहाँ पे ओपनिंग होने से और कौन सा मूवमेंट हम लोग को दिखने से कल हम लोग कॉल पुट बाई करके या सेल करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को समझने का कोशिश कीजिए ताकि कल आप जब लाइव मार्केट में ट्रेड करने जाएंगे तो आपको कोई तकलीफ ना हो। तो दोस्तों, चलिए और देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं, जहां पे हम लोग market analysis करेंगे 24/3 के लिए, मतलब 24 मार्च के लिए।
आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
Welcome back to the video friends. दोस्तों, हम लोग यहाँ पे nifty का डेली चार्ट में आ गए हैं क्योंकि पहले हम लोग को मेजर ट्रेंड को समझना है। दोस्तों, मेजर ट्रेंड का अगर मैं बात करूं तो आज nifty में एक higher high higher low candle बना है। इसका मतलब मेजर ट्रेंड जो है वो अभी भी ऊपर का अप लेग को कंटिन्यू कर रहा है। दोस्तों, आज रेड कैंडल बना है लेकिन ये अभी भी अप लेग पे है, ये हम लोगों को भूलना नहीं है। तो दोस्तों, अगर अप लेग पे है और आज रेड कैंडल बना है और उसके साथ साथ माइनर मतलब थोड़ा सा वॉल्यूम भी यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, वो भी हम लोग को दिख रहा है। दोस्तों, वॉल्यूम के बारे में भी मैं आपको दिखा देता हूँ। हालांकि एनएससी का वॉल्यूम तो नहीं आया है, लेकिन F I I D I I का वॉल्यूम अगर मैं देखूंगा तो यहाँ पे हम लोग को पता चलता है दोस्तों कि आज जो पूरा वॉल्यूम है, जो ग्रॉस परचेज सेल्स है, वो कल से थोड़ा यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे नेट बाइंग भी एफ I I के लिए थोड़ा इंक्रीज हुआ है और डी I I में दोस्तों जो वॉल्यूम है वो लगभग सेम है। कल के कल और आज का जो वॉल्यूम है दोनों लगभग बराबर है और सेलिंग प्रेशर भी यहाँ पे थोड़ा बहुत कम हुआ है दोस्तों। तो अगर सेलिंग प्रेशर डी I I कम कर रहा है, बाइंग प्रेशर एफ I I जो है थोड़ा सा बढ़ा रहा है, हालांकि बहुत बड़ा नहीं है लेकिन थोड़ा सा बढ़ा रहा है, तो हम लोग इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कल का मूवमेंट भी शायद स्ट्रांग होने वाला है। तो चलिए nifty के चार्ट में वापस जाते हैं और वहाँ पे technical analysis में हम लोग देखते हैं।
तो फ्रेंड्स हम लोग वापस आ गए हैं nifty के चार्ट में और जैसे मैंने आप लोगों को बोला है कि ये जो अपलेग है, कल के वीडियो में भी मैंने बोला था कि इसका पूरा का पूरा जो टारगेट है वो है 17,792, या आप ऑप्शन लेवल पकड़ेंगे तो 17,800 तक इसका टारगेट है। मतलब ये अभी भी ऊपर थोड़ा बहुत जा सकता है, लेकिन कल के कल जाएगा कि नहीं वो हम लोग 15 मिनट के चार्ट में जाके समझेंगे, क्योंकि 15 मिनट चार्ट में ही हम लोगों को दिखेगा कि कहाँ पे ओपनिंग होने से कौन सा मूवमेंट यहाँ पे दिख सकता है। लेकिन दोस्तों मूवमेंट जो है वो स्ट्रॉन्ग ही होने वाला है, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो। अभी दोस्तों एक बार bank nifty का भी चार्ट हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग bank nifty के वन डे चार्ट मतलब डेली चार्ट में आ गए हैं। यहाँ पे भी दोस्तों देखेंगे तो यहाँ पे भी एक हायर हाई कैंडल बना है और जैसे मैंने कल भी दोस्तों आप लोगों को बोला था कि ये जो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल को ब्रेक डाउन करके ये नीचे आया था, इसका जो लोअर लाइन है इसको मैं अगर एक्सटेंड करूंगा तो यही जो टारगेट या रेजिस्टेंस आप बोल सकते हो bank nifty के लिए बन सकता है, जिसको अभी तक bank nifty यहाँ पे टच नहीं किया है। तो दो चार दिन के अंदर, मतलब आने वाला दो चार दिन के अंदर या एक वीक के अंदर ये ऊपर जाके इस लाइन को टच करने के लिए जाना चाहिए। इसी लाइन को रेजिस्टेंस के हिसाब से रिटेस्ट करने जाना चाहिए। अगर फॉल होता भी है तो इसी के बाद यहाँ पे फॉल होना चाहिए। तो दोस्तों अभी भी यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस बचा हुआ है, तो हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि आने वाला दो तीन दिन का भी जो रुझान रहेगा वो शायद अपवर्ड डायरेक्शन में ही रहेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में नहीं होगा। लेकिन intraday बेसिस यहाँ पे थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है, जिसको हम लोग पंद्रह मिनट के चार्ट में जाके समझेंगे। तो दोस्तों पहले चलिए हम लोग जाते हैं nifty के पंद्रह मिनट के चार्ट में। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं nifty के पंद्रह मिनट के चार्ट में और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि कल हम लोगों ने एक सप्लाई जोन को आइडेंटिफाई किया था, एक डिमांड जोन को आइडेंटिफाई किया था और एक इंटरमीडिएट लेवल को भी आइडेंटिफाई किया था। आज दोस्तों इसने डिमांड जोन और सप्लाई जोन दोनों को टच किया है। इसका मतलब दोस्तों कल बहुत ज़्यादा संभावना है, इसका मतलब दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा संभावना है कि कल ये ऊपर या नीचे कोई एक साइड बहुत अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है, क्योंकि इसने एक ही दिन पे सप्लाई और डिमांड दोनों को रिटेस्ट कर लिया है। तो फ्रेंड्स ओपनिंग बेसिस एनालिसिस थोड़ा देख लेते हैं कि nifty में क्या होने वाला है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे nifty का जो चार्ट है उसको थोड़ा सा छोटा कर लिया है ताकि आपको जो है सभी लेवल ठीक तरह से दिखे। दोस्तों यहाँ पे दो तीन चीज़ कल के दिन में हो सकता है। पहला चीज़ हो सकता है कि प्राइस जो है वो यहाँ पे, मैं जहाँ पे अभी ग्रीन मार्क कर रहा हूँ यहाँ पे ओपन हो जाए और पहला पंद्रह मिनट पे ऊपर का जो इंटरमीडिएट लेवल है इसको पार करके ऊपर निकल जाए। अगर दोस्तों ये हो जाता है और पहला पंद्रह मिनट का जो हाई है वो ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पे एक ऊपर साइड रैली आ सकता है, जिसका टारगेट हम लोग 17,532 या ऑप्शन लेवल पकड़ेंगे तो 17,550 का लेवल पकड़ के चल सकते हैं। और ऐसा अगर दिख जाता है ऊपर रैली वाला साइड हम लोगों को मिल जाता है तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, 17,600 का जो सी है इसको हम लोग यहाँ पे खरीद सकते हैं, जो एक अच्छा खासा प्रॉफिट हम लोगों को कल के दिन के लिए दे सकता है। तो दोस्तों ये रैली याद रखिए कि रैली का सिचुएशन कौन सा हो सकता है। नीचे ओपन होगा, ग्रीन कैंडल बनेगा, इसका हाई टूट जाएगा और ऊपर जाना चालू करेगा। पहले से ही करना चाहिए, बाद में होने से नहीं होगा दोस्तों। पहला पंद्रह मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा सिचुएशन दोस्तों ये हो सकता है कि प्राइस जो है वो यहाँ पे एक बार में ऊपर में ही ओपन हो जाए। अगर दोस्तों ये ऊपर में ओपन हो गया तो बहुत अच्छा है। इस सिचुएशन में भी दोस्तों मैं यहाँ पे ग्रीन ग्रीन देखूंगा कि पहला ग्रीन बनना चाहिए और उसके बाद दूसरा ग्रीन उसके भी ऊपर यहाँ पे क्लोजिंग देना चाहिए। अगर दोस्तों ऐसा पैटर्न ग्रीन के ऊपर ग्रीन क्लोजिंग आपको मिल जाता है और उसके साथ साथ 17,452 का जो लेवल है ये ब्रेक हो जाता है तो दोस्तों यहाँ पे भारी मूवमेंट ऊपर के साइड भी आ सकता है, जिसका टारगेट 17,600 का लेवल भी हो सकता है। इस सिचुएशन में भी हम लोग 17,600 का सीई जो है ये खरीद के हम लोग पोजीशन बना सकते हैं। अभी दोस्तों तीसरा कंडीशन ये हो सकता है कि प्राइस थोड़ा सा गैप डाउन होके हम लोग का जो ये डिमांड जोन है इसके नीचे ओपन हो जाए, मतलब 17,184 के नीचे ओपन हो जाए और यहाँ पे पहले ही रेड कैंडल बनाना शुरू कर दे, मतलब पहले एक रेड कैंडल बनेगा उसके नीचे दूसरा रेड कैंडल क्लोज भी कर देगा, तो दोस्तों ये सीधा सीधा नीचे डाउनवर्ड एक अच्छा खासा मूवमेंट दिखा सकता है, जिसका टारगेट intraday बेसिस पे 16,951 तक ये जा सकता है। इसका मतलब दोस्तों हम लोग यहाँ पे 16,900 का जो पीई है उस सिचुएशन में हम लोग इसको बाइंग करके यहाँ पे पैसा बनाने का कोशिश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो तीन टाइप का ओपनिंग मैंने आपको दिखाया ये छोड़कर कहीं पे भी ओपन हो जाता है या कोई भी कैंडल स्टिक पैटर्न बनता है, मतलब चाहे यहाँ पे ओपन हो जाए, जहाँ पे यहाँ पे ओपन हो जाए, अगर इन दोनों जगह पे ओपन हो गया और रेड कैंडल बना दिया या नीचे ओपन हो गया ग्रीन कैंडल बना दिया, उस सिचुएशन में दोस्तों यहाँ पे रैली का एक्सपेक्ट हम लोग नहीं करेंगे और ये सोच लेंगे कि मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा शायद रेंज बाउंड होकर रह जाएगा। दोस्तों रेंज बाउंड होने का कल जो संभावना है वो बहुत कम है, लेकिन जो सिचुएशन है इसको हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इस सिचुएशन को याद रखिए, अगर ऐसा होता है तो हम लोग रेंज बाउंड के हिसाब से मार्केट को ट्रेड करेंगे और उस सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे 17,550 या 17,600 का जो कॉल है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दोस्तों, 17,600 का सीई और 16,900 का पीई, इन दोनों को दोस्तों हम लोग एक साथ बेच सकते हैं और यहाँ पे प्रीमियम ईटिंग का फ़ायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम लोगों को रेंज बाउंड सिचुएशन पता चल गया पहले ही, तो हम लोग यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग कर सकते हैं दोनों तरफ का। अगर मुझे दिखता है कि नहीं मार्केट ट्रेंड करने वाला है या ट्रेंडिंग पैटर्न बना रहा है, तो हम लोग ऑप्शन को बाई करके पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा nifty का एनालिसिस, जहाँ पे मैंने ओपनिंग बेसिस पे आपको समझाया कि कहाँ पे आपको कौन सा तरफ का ट्रेड करना है और उस सिचुएशन में आपके लिए कौन सा स्ट्राइक प्राइस जो है सबसे अच्छा प्रॉफिटेबल बन सकता है। तो दोस्तों अभी bank nifty को भी एक बार स्मॉल एकदम छोटा सा एनालिसिस कर लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं bank nifty के पंद्रह मिनट के चार्ट में। तो कल अगर bank nifty में कोई भी रैली आना है, चाहे ऊपर के तरफ चाहे नीचे के तरफ, पहला बात है कि ये जो दोनों जोन है दोस्तों, जो बाइंग सेलिंग जोन है, प्राइस को या तो इसके ऊपर ओपन होके यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना के ऊपर ब्रेक करना पड़ेगा, मतलब ग्रीन ग्रीन कैंडल बनाना पड़ेगा, और नहीं तो इसके नीचे, मतलब ये जो आपका डिमांड जोन है इसके नीचे ओपन होना पड़ेगा और यहाँ पे रेड रेड कैंडल बनाना स्टार्ट करना पड़ेगा पहले। दोस्तों अगर इन दोनों सिचुएशन हम लोग को मिलता है तो ही यहाँ पे या तो ऊपर साइड नहीं तो नीचे साइड एक रैली हम लोग को दिख सकता है। इसको छोड़ के दोस्तों अगर बीच में कहीं भी ओपन हो जाता है तो यहाँ पे शायद मार्केट फिर से रेंज बाउंड हो जाएगा, जिसका एक रेंज मैं आपको बता देता हूँ, ऊपर बहुत ज़्यादा होगा तो यही हम लोग का रेंज बनेगा जो है thirty six thousand nine hundred and forty nine, और अगर बहुत ज़्यादा नीचे गिरेगा तब भी thirty five thousand five hundred and thirty five का एक रेंज हम लोगों को यहाँ पे सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम लोगों को डाउनवर्ड मोमेंटम पहले ही दिख जाता है तो यहाँ पे हम लोग thirty five thousand one hundred का पीई बाई कर सकते हैं, और नहीं तो दोस्तों अगर शुरुआत से ही मुझे ऊपर जाता हुआ पैटर्न दिख गया, ऊपर जाता हुआ ओपनिंग दिख गया, तो यहाँ पे हम लोग thirty seven thousand four hundred का सीई बाई करके प्रॉफिट कमाने का कोशिश कर सकते हैं। इसको छोड़ के दोस्तों और कुछ भी हो जाए हम लोग, मतलब बीच में अगर मुझे यहाँ पे रेंज बाउंड दिख जाए तो हम लोग इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइस का जो कॉल और पुट है उसको हम लोग सेल करके यहाँ पे प्रॉफिट बनाने का कोशिश कर सकते हैं, मतलब प्रीमियम मीटिंग करके प्रॉफिट बनाने का कोशिश कर सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे nifty और bank nifty दोनों का लेवल और दोनों का जो स्ट्राइक प्राइस कल सबसे ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिटेबल हो सकता है दोनों ही आपको बता दिया, और कौन सा पैटर्न सुबह सुबह देखने में आपको nifty या bank nifty का कॉल पुट बाई करना है या सेल करना है वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अभी दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग बाइंग सेलिंग स्टॉक भी देख लेंगे, क्योंकि सब कोई तो ऑप्शन में काम नहीं करेगा, तो हम लोग कुछ स्टॉक वालों के लिए भी यहाँ पे दो बाइंग और दो सेलिंग स्टॉक को एनालिसिस करेंगे।
तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे स्टॉक एनालिसिस में आ गए हैं और यहाँ पे दोस्तों ग्रासिम का चार्ट खुला हुआ है। ये दोस्तों आज हम लोगों के ट्रेडिंग लिस्ट में था और सुबह जैसे आप देख रहे थे कि nifty डाउनवर्ड मूवमेंट हम लोगों को दिखा रहा था, तो ग्रासिम हम लोगों का पहले से ही यहाँ पे डाउन लिस्ट में ही था, मतलब सेलिंग लिस्ट में था। और मैंने बोला था कि यही रीजन इसको जो है रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा और आप देख सकते हो यहाँ पे रिजेक्शन होने के बाद यहाँ पे कितना अच्छा प्रॉफिट ग्रासिम हम लोगों को दिया है। तो फ्रेंड्स ये तो था आज का बात, जो प्रॉफिट आज हुआ है ग्रासिम में उसका बात था। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग कल के लिए दो बाइंग और दो सेलिंग स्टॉक को चूज करेंगे। फ्रेंड्स कल के लिए जो पहला बाइंग स्टॉक है वो है अदानी पोर्ट। लेकिन दोस्तों इसको एनालिसिस करने से पहले मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon दबा के ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कीजिए ताकि मेरा आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए और भी अच्छा अच्छा वीडियो लाने के लिए। क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पे जो भी वीडियो लाता हूँ उसमें बहुत मेहनत लगता है, बहुत रिसर्च के बाद मैं वो वीडियो बनाता हूँ जहाँ पे एक्यूरेट लेवल में आप लोगों को प्रोवाइड करने का कोशिश करता हूँ। तो फ्रेंड्स लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए हम लोग वापस जाते हैं एनालिसिस में। दोस्तों अदानी पोर्ट में यहाँ पे एक बहुत अच्छा डिमांड जोन है जो है 729 से लेके 733 तक। प्राइस आज ऊपर से नीचे आया और इसी डिमांड जोन में आप देख सकते हो कितना बार इसने रिजेक्शन फेस किया है। तो दोस्तों कल अगर इसके ऊपर कहीं पे भी ओपन हो जाता है और इस डिमांड जोन के अंदर आके रिजेक्शन फेस करता है तो हम लोग भी पैटर्न या डब्लू पैटर्न में इसको बाइंग कर सकते हैं, जिसका टारगेट हम लोग 752 तक भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अदानी पोर्ट को ट्रेड करना है तो सिर्फ और सिर्फ यही जोन से करना है, डायरेक्ट ऊपर जाते हुए हम लोग इसको ट्रेड नहीं करेंगे। कल के लिए हम लोग का जो दूसरा बाइंग स्टॉक है वो है हीरो मोटो लिमिटेड। दोस्तों हीरो मोटो लिमिटेड में आप देख सकते हो हम लोग का जो जोन था, जो डिमांड जोन था 2355 से लेकर 2380, आज उसी के अंदर कितना ज़्यादा और कितना बड़ा रिजेक्शन आया है और प्राइस इस रिजेक्शन के बाद नीचे आ ही नहीं पाया, पूरा का पूरा टाइम ऊपर ही यहाँ पे बना रहा। तो दोस्तों कल भी प्राइस अगर ऊपर ओपन होता है और इस रीजन के अंदर आके रिजेक्शन होके बाहर जाने का कोशिश करता है तो एक भी पैटर्न या डब्लू पैटर्न देख के इसको हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि ये जोन दोस्तों ऑलरेडी टेस्टेड एंड ट्राइड है। आज भी यहाँ से रिजेक्शन हुआ है, पिछले दिन भी इसी जोन से यहाँ पे रिवर्सल हुआ था। तो दोस्तों जोन के अंदर से ही ट्रेड करना है। जोन में अगर आता है, रिजेक्शन फेस करता है तो हम लोग इसको ऊपर के साइड एक बाई ट्रेड कर सकते हैं, जिसका टारगेट हम लोग दोस्तों यहाँ पे नियर अबाउट 2430 के आसपास रख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था बाइंग ट्रेड जो है अदानी पोर्ट और हीरो मोटो में। अभी हम लोग थोड़ा सेलिंग ट्रेड भी या सेलिंग स्टॉक भी देख लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग के लिस्ट में जो पहला सेलिंग स्टॉक है वो है जेएसडब्ल्यू स्टील। जेएसडब्ल्यू स्टील में दोस्तों एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर सप्लाई जोन है 707 से लेके 715 तक। और दोस्तों इसमें आज एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार रिजेक्शन फेस किया है।
तो ये जो ऊपर वाला जोन है already tested and tried zone है। कल अगर इसके नीचे ओपन होता है, प्राइस इस जोन के अंदर जाके रिजेक्शन होके बाहर आता है, तो हम लोग यहाँ पे भी एक उल्टा वी पैटर्न या एम पैटर्न देख के इसको सेल साइड ट्रेड कर सकते हैं, जिसका टारगेट दोस्तों हम लोग 678 के आसपास रख सकते हैं। अगर 678 तक जाता भी नहीं है तब भी इसका जो टारगेट है वो आज का लो भी रखेंगे तो भी 692 के आसपास टारगेट हम लोगों को मिलना चाहिए। और दोस्तों दूसरा और आखिरी सेलिंग स्टॉक है ग्रासिम। ग्रासिम आज भी सेलिंग लिस्ट में था और आप देख रहे हो कि यहाँ पे दो बार रिजेक्शन होने के बाद, दो बार क्या तीन बार रिजेक्शन होने के बाद प्राइस अभी भी सप्लाई जोन के आसपास ही बना हुआ है। तो ये जो सप्लाई जोन है ये है 1590 से लेके 1602 तक। प्राइस अगर इसके नीचे ओपन होता है, सप्लाई जोन में जाके रिजेक्शन होके बाहर आता है, तो हम लोग एक उल्टा भी पैटर्न या डब्लू पैटर्न देख के इसको सेल साइड ट्रेड कर सकते हैं, जिसका टारगेट कल के दिन के लिए हम लोग यहाँ पे 1560 या 1550 तक भी हम लोग ले सकते हैं। मतलब 1560 इसका टी वन होगा, टारगेट वन होगा, और 1550 इसका टारगेट टू हो सकता है। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा एनालिसिस, जहाँ पे मैंने nifty, bank nifty और बाइंग सेलिंग स्टॉक का एनालिसिस आपको पूरा का पूरा समझाने का कोशिश किया है और पूरा एक्यूरेट लेवल भी प्रोवाइड करने का कोशिश किया है। दोस्तों आपको कुछ भी क्वेश्चन या डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे दिन भर मैं गाइडेंस प्रोवाइड करता रहता हूँ, मेरा व्यू देता रहता हूँ। तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके भी उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर मिल जाएगा, आप उसको क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। हम लोग फिर मिलेंगे कल और एक नया एडुकेशनल वीडियो के साथ।